आप लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Janisar blogger में। दोस्तों, आज मैं आपको लिए चलता हूं Bahraich से girijapuri Barrage. और girijapuri Barrage जो कि katarniya Ghat के पास है, बहुत ही फेमस जगह है घूमने वाली, बहुत अच्छी जगह है। और बहुत दूर दूर से Bahraich से और लखीमपुर से भी लोग आते हैं इसको देखने के लिए। चूँकि ये जो बैराज है ये बस इसके बगल में ही लखीमपुर है, तो लगभग सौ डेढ़ सौ किलोमीटर, 120 या 30 किलोमीटर वहाँ से लखीमपुर होगा और 110 किलोमीटर लमसम ये बैराज है Bahraich से। तो आज हम घूमने जा रहे हैं इसको, और आप भी देखिए, चूँकि हम ट्रेन से जा रहे हैं, चूँकि ये Bahraich से 110 किलोमीटर है, तो अगर आप अपनी फोर व्हीलर से नहीं जा सकते हैं, अगर आप बस या सवारी से जाएंगे तो बहुत देर हो जाएगी, टाइम से नहीं पहुंच पाएंगे। तो चूँकि हमने ट्रेन से जाने का फ़ैसला किया है और चूँकि वहाँ कोई स्टेशन नहीं है, तो उसको हम ट्रेन से ही देखते हुए आगे निकल जाएंगे मंझरा पूरब रेलवे स्टेशन और वहाँ से फिर वापस आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों, ये कमी नहीं खलेगी कि हमारे पास कार नहीं है या हम अपनी गाड़ी से नहीं गए, वहाँ उतर नहीं पाए। क्योंकि मोटरसाइकिल से यहाँ जाना ख़तरे से खाली नहीं है। जंगल 35-40 किलोमीटर जंगल पड़ता है और उस बीच से आपको मोटरसाइकिल ले जाना इस समय ख़तरे से खाली नहीं है। तो हमने ट्रेन से जाने का फ़ैसला लिया है और ये देखिए आ गया बैराज। Bahraich से साढ़े आठ बजे ट्रेन चली थी और ये आ गई लगभग बारह बजे के करीब। तो आप लोग पहले बैराज देखिए, फिर हम इसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, बहुत सुंदर नज़ारा है, आप देखिए ये बैराज का, ये साढ़े सात सौ मीटर लंबा बैराज है और दूर दूर से लोग इसे देखने आते हैं। अगर एक बार आएंगे तो आपका दिन बन जाएगा, मज़ा आ जाएगा। इसको देख के आपको लगेगा कि हम मैं कोई अच्छी जगह पे आया हूँ। और इतने कम पैसे में इतना आसान है कि आप Bahraich रेलवे स्टेशन पहुंचिए, साढ़े आठ बजे की ट्रेन है, वहां आप लगभग पैंतालीस रुपये का मंझरा मंझरा पूरब का टिकट खरीदिए और उस पर बैठ जाइए। तो जब आप बैठ जाएंगे, बस ये जो रास्ते भर आप जब से मेहीपुरवा से गाड़ी निकलेगी, जंगलों के बीच आप एक से एक जानवर देखेंगे, जंगल देखेंगे, आपको यकीन मानिए मज़ा आ जाएगा। और हमें तो हिरन भी दिख गए थे, कभी-कभी हिरन भी दिख जाते हैं और सैकड़ों हिरन एक साथ दिख जाते हैं, आपको आश्चर्य हो जाएगा। और जिस जंगल में इतने बाघ बाघ रहते हैं, रोज़ खबरें आती हैं मीडिया में, उसमें लोग भी दिख जाएंगे लकड़ी तोड़ते हुए, आपको विश्वास नहीं होगा। और ये कितना सुंदर नज़ारा है, कैसे बताऊं आपको, यहाँ आने पर ही पता चलेगा। ये देखिए, ये अंदर पानी के अंदर बना हुआ है और गेरुआ और kodiyala nadi नेपाल से आकर यहाँ संगम बनाती हैं और यहीं पर यह Ghagra Barrage बना दिया गया है, जो कि अद्भुत और अविश्वसनीय है, जो मात्र आप सौ रुपये में देख सकते हैं। तो सोचना किस बात का, आप पहुंचिए Bahraich रेलवे स्टेशन और एक टिकट खरीदिए पैंतालीस रुपये का मंझरा पूरब रेलवे स्टेशन या मंझरा पूरब रेलवे स्टेशन का, और बैठ जाइए उस पर और ये ट्रेन आगे निकल जाएगी। मंझरा पूरब रेलवे स्टेशन दो किलोमीटर आगे है, वो भी देखने वाली चीज़ है। उसके आगे एक बहुत बड़ा जलाशय है जहां पानी रोक लिया जाता है और ये नहर निकली हुई है जो भी बहुत सुंदर दिख रही है। अब हम पहुंच गए हैं लखीमपुर में। तो जब आप इसको देखते हुए वहां उतर लेंगे, बस वहां पर दूसरी ट्रेन मिल जाती है जो मैलानी से आती है। तुरंत आप टिकट ले लेंगे और बैठ लेंगे, ट्रेन तुरंत चल देगी Bahraich के लिए और साढ़े चार बजे या पाँच बजे आप अपने घर Bahraich आ जाएंगे। तो इतने कम पैसे में और इतना अच्छा घूमना हो ही नहीं सकता doston, एक बार ज़रूर आइए। और अधिक जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में जो भी पूछना।